नमस्कार, स्वागत है आपका Samachar Express में। मैं आपके साथ नेहा वर्मा। हरियाणा सरकार की नई टैंडर पालिसी के विरोध में प्रदेश भर के लदान उठान ठेकेदार लामबंद है। सरकार की शर्तें ठेकेदारों के लिए डेथ वारंट साबित हुई हैं। आपको बता दें कि हरियाणा सरकार की नई उठान और लदान पॉलिसी के विरोध में रविवार को करनाल के करण लेक परिसर में प्रदेश भर के एम एल सी और एम टी सी ठेकेदारों की बैठक आयोजित की गई। इस बैठक में तय किया गया कि ठेकेदार सरकार की नई पॉलिसी के विरोध में टेंडर नहीं डालेंगे। जब तक उनकी मांगों को पूर्ण नहीं किया जाता तब तक उनका टेंडर बहिष्कार जारी रहेगा। बैठक में ठेकेदारों की मांगों पर विचार किया गया। उनका कहना था कि उप मुख्यमंत्री दुष्यंत चौटाला से मुलाकात का कोई नतीजा नहीं निकला। सरकार ने पॉलिसी में जो शर्तें लगाई हैं वह ठेकेदारों के लिए मौत का वारंट साबित हो रही हैं। इसके चलते कई ठेकेदार आत्महत्या करने के लिए मजबूर हो जाएंगे। आज बैठक को लेकर जानकारी देते हुए अशोक खुराना ने बताया कि सभी ठेकेदार टेंडर के लिए बनाए गए गलत नियमों और शर्तों का विरोध करते हैं। बैठक में कई निर्णय लिए गए। उन्होंने बताया कि मंडी से उठान में देरी होने पर पेनल्टी सौ रुपए प्रति ट्रक और बहत्तर घंटे का समय प्रदान किया जाए। मंडी से लोडिंग व सिलाई भराई तुलाई का काम एम एल सी द्वारा नहीं किया जाएगा। एम एल सी के शेड्यूल रेट रिवाइज किए जाएं और इन्हें पंजाब राज्य के रेट की तर्ज पर किया जाए। गोदाम में उतराई के समय मशीन सरकार द्वारा मुहैया करवाई जाए। माल उतराई का समय एकले प्लेची पर कम से कम बारह घंटे लेना चाहिए। सरकार के द्वारा जो तीस प्रतिशत ट्रकों के लिए साठ हजार रुपए प्रति ट्रक सिक्योरिटी की शर्त लगाई गई है उसे खत्म किया जाए और पिछले साल की तरह एग्रीमेंट को मान्य किया जाए। एम टी सी के कार्य का अनुभव प्रमाण पत्र देना जो मना किया गया है उसे एच वी में दो ठेकेदार का प्रावधान किया जाए, उन्हें खत्म किया जाए। पिछले साल की तरह सिर्फ एक ही ठेकेदार अधिकृत किया जाए और नेगोशिएशन केवल एल वन से ही किया जाए। इस अवसर पर तय किया गया कि यदि उनकी मांगे नहीं मानी जाती तो पूरे प्रदेश में एम एल सी और एम टी सी ठेकेदारों द्वारा टेंडर का बहिष्कार किया जाएगा।
हाँ, दोस्तों मैं हूं तरुण मदन और आप इस समय देख रहे हैं Samachar Express. मैं आपको बता दूं कि इस समय मौजूद हूं करनाल के करण लेक पर, जहां पर प्रदेश भर से ठेकेदार आए हुए हैं जिनको जिनको डिफाइन किया जा सकता है एम एल सी यानी कि मंडी लेबर कॉन्ट्रैक्टर और एम टी सी यानी कि मंडी ट्रांसपोर्ट कॉन्ट्रैक्टर। अब इनकी क्या इनकी क्या डिमांड्स हैं, इनकी क्या मांगे हैं, बताया जा रहा है कि गवर्नमेंट ने जो गाइडलाइंस अब जारी की हैं वो इनके हित में नहीं है और उसी के रोष स्वरूप ये यहाँ पर एकत्रित हुए हैं। अब इनसे बात करने का भी प्रयास करेंगे, देखते हैं कि अब ये क्या कहना चाहते हैं। सर बताइए, आपकी
आज के
अब इसलिए मीटिंग हुई है कि हरियाणा में जो नई पॉलिसी आई है मंडी एम एल सी और ट्रांसपोर्ट के लिए, उस पॉलिसी में ठेकेदार कोई भी काम नहीं कर सकता। उसमें कंडीशनें इतनी हैवी कर दी हैं कि काम नहीं चल सकता। पहले हम आड़तिया लोडिंग करता था और ट्रांसपोर्ट का काम एम एल सी करता था। स्टैकिंग आगे जिस गोडाउन में माल जाता था वो ठेकेदार उतारता था। अब इन्होंने कह दिया है कि सारा काम ही ठेकेदार करेगा, लोडिंग का काम भी। कल अम्बाला में मीटिंग हुई है डी सी साहब की, उसमें तो उन्होंने ये भी कह दिया कि बराई तल, बराई तलाई सलाई भी शायद ठेकेदार को देनी पड़े, काम करना पड़े।
मैं इसमें अभी जो फैसला लेंगे ना अभी वो मेल कर देंगे।
तो हमारे से और पेनल्टी ट्रकों की पहले बहत्तर घंटे टाइम था, सौ रुपये पेनल्टी होती थी। अब इन्होंने अड़तालीस घंटे टाइम रख दिया और पाँच सौ रुपये पेनल्टी कर दी।
अड़तालीस घंटे किस
ट्रक अड़
लिफ्टिंग जो अनाज भर जाता है ना जी, उसको अड़तालीस घंटे में रिमूव करना है।
खाली ट्रक
अगर नहीं कर पाएंगे तो पर ट्रक पाँच सौ रुपये की पेनल्टी होगी।
सर एक चीज बताइए, एक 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 जो अभी आपके ऊपर जो बैंक की लिमिट का जो डाला है इन्होंने, क्लोज डाला है, वो क्लोज क्या है और उससे क्या फर्क पड़ेगा?
नहीं नहीं एक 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 बात बताते हैं आपको।
ठीक है,
पहले तो ये है कि पहले हम ठेकेदार जो जितने भी ठेकेदार थे, एम एल सी का काम जो करता था वो लोडिंग आड़ती करता था और आगे उतराई जहाँ तो एम एल सी की जगह होती थी, मंडी में माल स्टैक किया तो वो आड़ती वो करता था एम एल सी। बाहर जब माल जाता था एफ सी आई में या जहाँ भी जाता था वहाँ का ठेकेदार काम करता था। अब इन्होंने कह दिया है कि मंडी से लोडिंग भी तुम करोगे और अड़तालीस घंटे में मंडी क्लियर करनी है। जो माल आज परचेज हुआ है उसको अड़तालीस घंटे में खाली करना है।
अच्छा, नई नई व्यवस्था में कौन करेगा?
पहले आड़तिया करता था, अब एम एल सी को बोल रहे हैं, मंडी लेबर कंट्रैक्टर को।
अच्छा, पहले आड़ती करते थे।
तो इससे फर्क क्या पड़ेगा?
तो आप क्या मांग करते हैं?
फ़र्क ये पड़ेगा, पहले एक एम एल सी एक है, मंडियों में तीन तीन सौ आड़ती है, उनसे तो मंडी क्लियर नहीं होती थी और एक ठेकेदार सारी मंडी को कैसे क्लियर कर लेगा। ये आड़तिया जो वीट आती है जिम्मेदारों की, उनको पता होता है मेरे किसान की कितनी वीट आनी है, वो जल्दी पेमेंट लेने के लिए ज़्यादा माल लिखवा देते हैं, उतना माल नहीं होता जितना माल मंडी में वो लिखवा देते।
नहीं सर, अब जैसे एक तारीख से अब मंडियों में धान आना शुरू हो जाएगा, गेहूं आना शुरू हो जाएगी, इसका इसके उठान और लदान के ऊपर क्या इंपैक्ट पड़ेगा इस, क्योंकि अभी तो प्रॉपर गाइडलाइंस नहीं है, क्लियर भी नहीं है।
हाँ जी, गेहूँ गेहूँ हाँ जी हाँ जी
जो गाइडलाइंस
नहीं आ गई, क्लियर है, क्लियर
क्लियर भी नहीं है। नहीं नहीं,
क्लियर है,
क्लियर।
अभी हमें हमें डिपार्टमेंट की तरफ से ना जी, मैं बताना चाहूँगा, विभाग की तरफ से हमें अब तक क्लियर नहीं कर पा रही है भाई आपको लेबर का भी लोडिंग भी करनी है और आगे कौन सा काम करना है।
गाइडलाइंस क्लियर है।
क्लास उन्होंने एक डाल जरूर दी है लेकिन वो क्लियर नहीं कर पा रहे। अगर एट ए टाइम हमें वो कह देंगे जब जब अनाज आ जाएगा मंडियों में भर के ढेर खड़े हो जाएंगे भाई तुम लेबर पर, तुमने प्रोवाइड करनी है, तो एट ए टाइम में हजार आदमी की कम से कम एक मंडी के अंदर जरूरत पड़ती है करनाल जैसे मंडी में, वो कहाँ से उपलब्ध होगा?
हमारी
ये तो हमारे उस टाइम टर्म कंडीशनें जो उसमें दी हुई हैं, माने कि हम ब्लैक लिस्ट कर देंगे, हमारी जो धरोहर राशि है, जो सिक्योरिटी है वो फॉरफिट कर देंगे, उससे उससे भयभीत हुए हुए हैं सभी भी ये क्या है।
हमारी हमारी तीन दिन पहले डिप्टी सी एम और कमिश्नर फूड के साथ मीटिंग हुई थी।
उसमें डायरेक्टर फूड भी थे। तो हमने कहा कि पहले पचहत्तर बहत्तर घंटे में सौ रुपया पेनल्टी थी, फिर भी मंडियाँ क्लियर नहीं होती थी, क्योंकि एक जगह का स्टॉक जो है, जहाँ स्टॉक लगना वहाँ दस दस मंडी का स्टॉक आ
कल नहीं होती थी।
हाँ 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 हाँ
जाता है और ट्रक तीन तीन दिन नहीं उतरते, और इनके अड़तालीस घंटे बाद पाँच सौ रुपया स्टार्ट हो जाएगा।
लेक पे ना बड़ी लेक पे अभी मौसम ही नहीं आया, जो मौसम में ऊपर हाई
सर
हाँ जी
में मीटिंग चल रही है आज।
अब एक सवाल ये है कि अगर सरकार आपकी डिमांड्स नहीं
हाँ जी
हाँ हाँ शुरू हो गई ना,
मानती या जो उनके नई
हाँ जी
स्टार्ट हो बारह बजे,
क्लोज है वो आपके अनुरूप नहीं है, आप बता रहे हैं, फिर आप
हाँ जी, फिर हम ठेका नहीं डालेंगे,
फिर हम
ठेका नहीं तो
हम ठेका
बारह बजे
आगे की रणनीति क्या होगी आपकी?
स्थिति में नहीं है, हम स्थिति में नहीं है, स्थिति में नहीं है हम।
हमारी रणनीति है, हम ठेका ही नहीं डालेंगे, अपने आप गवर्नमेंट डलवा ले जिससे मर्जी।
और एक जो अभी बैंक गारंटी वाली या बैंक लिमिट वाली जो कंडीशन है
करनाल लेक।
अच्छा, दूसरा पहले पहले होता था कोई बैंक गारंटी नहीं होती थी, अब इन्होंने कहा दस परसेंट बैंक गारंटी दो।
वो क्या है?
बैंक गारंटी बनाने के लिए अगर आपकी एक लाख की प्रॉपर्टी है तो बैंक साठ साठ हज़ार की गिनता उसको, उसके ऊपर किसी के पास प्रॉपर्टी नहीं है इतनी। वो सोचते हैं ये पता नहीं अडानी बानी वाली कंपनी है, हम तो ठेकेदार मजदूर आदमी है।
तो सर अब आप सरकार के इस कानून को क्या कहना चाहेंगे और उसका विरोध कैसे जताएंगे? एक आपने बताया कि हम ठेका नहीं डालेंगे,
विरोध ही विरोध है जब ठेका नहीं डालेंगे।
बैंक लिमिट है जी, क्रेडिट लिमिट।
चलो बैंक
वो लिमिट
अच्छा, दूसरी बात ये है कि ये जो अब ये सुनने में आ रहा है कि आड़तिया का काम भी हमें करना पड़ेगा।
सरकार बाद में कुछ भी दबाव दे सकती है जी, ब्लैक लिस्ट करेंगे
हमारे पहले हम एफ सी के ठेकेदार भी हैं, पहले हमारे ठेकों ठेके हुए थे, उसमें लेबर काम करती थी रेल हेड पे, उसमें जब टेंडर डाला उसमें लिख दिया एच टी सी। हमने कहा टी सी का काम कर रहे हैं, एच टी सी क्यों? कहते तुम्हारे से काम नहीं होगा। लेकिन बाद में सेंट्रल गवर्नमेंट ने लेबर को हटा दिया तो एच टी सी का काम हमें करना पड़ा, जो हमें बहुत करोड़ों रुपए का लॉस हुआ है। जो हाँ जी,
मतलब?
Handling and transport contract, handling and transport.
हमारी डिमांड है जो कंडीशन पहले थी, आज आठ दस साल से चली आ रही है, उसी कंडीशन पे हम काम करेंगे।
वही रहे।
Thank you. दोस्तों ये अब आपने सुन लिया होगा, ये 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 मैं आपको बता दूं कि ये सब बात कर रहे हैं, इन्होंने हमें बताया कि किस तरह जो इनके सरकार ने जो भी नई गाइडलाइंस जारी की हैं उनके साथ ये काम करने को तैयार नहीं है, उसके अनुरूप ये काम करने को तैयार नहीं है। पिछले आठ दस सालों से जो भी गाइडलाइंस चली जा रही थी उन्हीं के अनुसार वो करेंगे, अदरवाइज इस वर्ष वो ठेके नहीं लेंगे, जिसकी सारी की सारी जिम्मेवारी सरकार की होगी। मैं Tarun Madan, senior camera person Sunny Chaudhary के Samachar Express के लिए धन्यवाद।
ब्रेकिंग न्यूज, रास बसेरा आपके लिए लेकर आए हैं खास मौका, वो भी हरियाणा सरकार की अफोर्डेबल हाउसिंग योजना के साथ, जिसके तहत आपको मिलेगी छह लाख रुपए तक की सुविधाओं के रूप में सब्सिडी, जैसे कि free parking, E D C, I D C free, club charges free और मेंटेनेंस फ्री, और कोई हिडन चार्जेस भी नहीं।
तो आज ही बिना देर किए अपने सपनों का घर बुक करें।